Hello friends, welcome to our channel Harlika's Creation. So हम आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो में हम अचार की रेसिपी बताने वाले हैं, जिसमें हमें कैरी चाहिए, हल्दी पाउडर और नमक चाहिए। सो, ये अचार मेरी दादी बना रही है, जिसमें कैरी के अंदर हल्दी और नमक डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे पाँच से छः मिनट तक और उसके बाद में हम वॉश करेंगे। हम वॉश करने का टेक्निक भी आपको बताएंगे। चलो हम देखते हैं क्या कैसे वॉश करते हैं। सो, अभी हमारी कैरी अच्छे से मिक्स हो चुकी है। पाँच से दस मिनट मिक्स कर लिया है। अब हम इसको पानी में धोएंगे। सो, अब कैरी को नल के नीचे लेके जाना है और अच्छे से मिक्स करना है। उसको तीन से चार बार अच्छे पानी में धोना है। एक बार धो के बाद में पानी निकालेंगे और उसके बाद में फिर से इसको धोएंगे। दो से तीन बार तो धोना ही है, जिससे इसमें से में से थोड़ा खट्टास कम हो जाए और हल्दी का कलर उस पर चढ़ जाए। सो अब हमने वॉश कर लिए दो से तीन बार। अब छत पे सुखाने जाएंगे और छत पे ऐसे एकदम अलग-अलग सुखाना है, कोई भी कॉटन साड़ी पे, जिससे पानी एकदम अच्छे से सूख जाए और उसमें पानी ज़रा भी नहीं रहना चाहिए, नहीं तो अचार ख़राब हो जाता है। चलो हम अचार बनाना स्टार्ट करते हैं। बनाने के लिए हमको चाहिए होंगे ये ingredients. सो, सबसे पहले एक किलो कैरी, सौ ग्राम मिर्ची पाउडर, पचास ग्राम मेथी दाना, दो बड़े चम्मच सौंफ, एक चम्मच राई की दाल, एक छोटी चम्मच Kalonji, एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और एक पिंच हींग और सौ ग्राम तेल और नमक स्वाद अनुसार। और तेल को हमें अच्छे से गर्म करके ठंडा करना है और बाद में यूज़ करना है। हम तेल सरसों का ही यूज़ करेंगे इसमें और नमक हम इसमें स्वाद अनुसार डालेंगे। सबसे पहले हमको सब मसाले इसमें मिक्स करने हैं, जो भी मसाले तेल के सिवाय मिर्ची पाउडर और ये जो मसाले मैंने बताए हैं, हल्दी, मेथी दाना, Kalonji, हींग, ये सब और नमक, सौंफ इसमें डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। देखिए मैं बताती हूँ आपको कैसे अचार बनाना है। ये अचार सबसे टेस्टी बनता है। मेरे आजू-बाजू जितने भी रहते हैं उनको सबको ये अचार बहुत ही अच्छा लगता है। आप ये रेसिपी ट्राई करो घर पे और मुझे कमेंट करके बताओ कि कैसा टेस्ट है इसका। सो, मैंने मिक्स कर लिया है सब मसाले। अब हम इसमें कैरी ऐड करेंगे। कैरी डल चुकी है। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे।
एकदम अच्छे से मिक्स करना है। हमारा अचार अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम इसमें सरसों का तेल डालेंगे। मैंने आपको बताया कि सरसों के तेल को अच्छे से गर्म करना है और बाद में उसको ठंडा करना है और बाद में ही इसमें डालना है। कच्चा मत डालिएगा क्योंकि उससे टेस्ट इतना अच्छा नहीं आता है, इसलिए आप अपने अनुसार इसमें तेल थोड़ा थोड़ा करके डालना। और अब ये अचार रेडी है। अब इसको ढक के दो दिन के लिए रख देना है। सो दो दिन के बाद देखो हमारा अचार एकदम अच्छे से रेडी हो चुका है। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। देखो तेल कैसा दिख रहा है आपको, है ना। तो हमारा अचार रेडी हो चुका है। अब हम इसको एक कंटेनर में डालेंगे। जो आपको दिख रहा है ना, इस टाइप को कोई भी अचार डालने का कंटेनर लेना एयर टाइट होना चाहिए और अचार को अच्छे से दबा के डालना जिससे अचार ख़राब ना हो। हमने कंटेनर में डाल दिया है। अब हम इसमें सरसों के तेल को डालेंगे। सरसों के तेल को गर्म करके ठंडा करेंगे और बाद में इसमें यूज़ करेंगे। उतना डालना है जब तक सरसों का तेल अचार के ऊपर तक ना आ जाए। अचार रेडी हो चुका है। एंजॉय करो और मुझे कमेंट में बताओ कि कैसा बना है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो।